हेलो फ्रेंड, आज मैं आपके साथ परफेक्ट तरीके से zarda बनाने का तरीका शेयर कर रही हूँ। अगर आप इस तरीके से zarda बनाएँगे तो zarda बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। मैंने 300 ग्राम चावल को एक घंटा पहले भिगो दिया था। एक पैन में दो लीटर पानी डालकर एक चौथाई चम्मच लेमन केसरी कलर डालना है। पानी में उबाल आने के बाद चावल ऐड कर देंगे। पानी में चावल डालने के बाद गैस की मीडियम फ्लेम पर चावल को आठ मिनट तक बॉईल करना है। आठ मिनट में चावल नाइन्टी कुक हो जाएँगे। ये देखिए, चावल नाइन्टी कुक हो गए हैं। चावल को छलनी में निकाल कर पानी से अलग कर लेना है और एक साफ़ कपड़े पर फैलाकर चावल को ठंडा कर लेंगे। मैंने कढ़ाई में साठ ग्राम घी ऐड किया है। आप zarda बनाने के लिए रिफाइंड का भी यूज़ कर सकते हैं। घी में कुछ ड्राई फ्रूट को हल्का सा फ्राई करके एक प्लेट में निकाल लेंगे। ड्राई फ्रूट को प्लेट में निकालने के बाद घी में तीन छोटी इलायची डालने हैं। इसमें 200 ग्राम दूध डालकर 250 ग्राम चीनी भी ऐड कर देंगे। 300 ग्राम चावल में 250 ग्राम चीनी का यूज़ होता है। अगर आपको ज़्यादा मीठा पसंद है तो आप चावल के बराबर चीनी डाल सकते हैं। चाशनी को पाँच मिनट तक कुक करके इसमें बॉईल किए हुए चावल डालने हैं। चाशनी को चावल में मिक्स कर लेंगे। इसे मिक्स करने के बाद गैस की मीडियम फ्लेम पर चाशनी में चावल को ढककर पाँच मिनट तक कुक करेंगे। पाँच मिनट में चावल नाइन्टी कुक हो जाएँगे और चाशनी भी सूख जाएगी। पाँच मिनट बाद जर्दे में फ्राई की हुई ड्राई फ्रूट और खरबूजे के बीज भी ऐड करना है। कुछ टूटी फ्रूटी और करौंदे भी डाल देंगे। इसके बाद कढ़ाई को तस्तरी से ढककर दो मिनट तक जर्दे को दम करना है। बहुत ही कम टाइम में zarda बनकर तैयार है। ये देखने में जितना शानदार है, खाने में उतना ही टेस्टी भी है। अगर आपको जर्दे की वीडियो पसंद आई तो लाइक ज़रूर करें।